Hello friends, welcome to my new video. तो आज का वीडियो का टॉपिक रहेगा ये जीपीएस और जीपीएस के अंदर लगा हुआ कंपास। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये एक कंपास लगा हुआ है। आप कोई भी जीपीएस ले लें, ये एम टेन जीपीएस है फॉक्सियर का। तो अगर कोई भी आप जीपीएस लेते हैं तो अगर ये चिप नहीं लगा है तो वो जीपीएस जो रहेगा नॉर्मल जीपीएस रहेगा विदाउट कंपास। और अगर ये चिप लगा रहेगा तो आप समझ जाइएगा कि ये जो जीपीएस है विद कंपास है। तो जैसे कि इसके अंदर ये जो चिप लगा है ये हमारा कंपास है, इसको हम कंपास कहेंगे। जब आपका कंपास लग जाएगा तो आपके पास यहाँ पर छह वायर आएंगी, आर एक्स टी एक्स और S C L and S D A. S C L और एस डी ए जो होता है वो होता है आपका जो है कंपास के लिए, और पॉजिटिव और नेगेटिव। तो सिक्स वायर्स आ जाएंगी आपके इस जैक के अंदर। और अगर आपका कंपास नहीं होगा, अगर ये चिप यहाँ पर खाली रहेगा, ये सोल्डर पैड जो खाली रहेंगे चिप का पोर्शन, तो अगर कंपास नहीं होगा तो यहाँ वायर होंगी R X T X power supply plus five volt और नेगेटिव। तो ये कंपास ऐसे रहता है। अगर आपको जीपीएस के बारे में पता करना हो कि कंपास किसमें है और किसमें नहीं है, तो ये आप जान लीजिएगा कंपास जो है इस बॉक्स के अंदर, ये जो हमारा बॉक्स है पूरा, जो अभी मैंने इसके ऊपर ये डबल टेप लगा रखी है, तो ये एक शील्ड बॉक्स है पूरा। इसके अंदर सिर्फ जीपीएस से रिलेटेड पार्ट्स लगे हुए हैं। कंपास आपका हमेशा बाहर लगता है। कोई कंपास को इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट से दूर रखा जाता है, क्योंकि इसमें जो है आपको प्रॉब्लम आ सकती है अगर कंपास हम लोग बहुत ज़्यादा कंपोनेंट के पास में रख देंगे, तो इसलिए कंपास ऑलमोस्ट हर जीपीएस का बाहर ही लगा होता है। अब इस वीडियो को बनाने का आ, मतलब सिर्फ इतना है कि सपोज करिए कि आपका ये जीपीएस ओके है और कहीं पर ये होता है कि आपका कंपास जो है वो करप्ट हो गया, कंपास आपका काम नहीं कर रहा, तो उस पोजीशन में हम क्या करेंगे कि हम पूरा जीपीएस ही उठाकर बदल देंगे। तो ऐसा नहीं करना, इसका एक सोल्यूशन है। तो उसका सोल्यूशन ये है कि जीपीएस आपका अगर वर्किंग कंडीशन के अंदर है तो जीपीएस को हम आर एक्स टी एक्स हम यूज करेंगे और एस डी और एस सी एल हम यूज नहीं करेंगे। उस केस में हम क्या करेंगे, तो चलिए उस केस में मैं आपको बताता हूं। यहां देखिए, ये हमारा एक बोर्ड है, ये एक मेरा फ्लाइट कंट्रोलर है। इसके अंदर कोई भी जीपीएस नहीं लगा हुआ है। सिर्फ मैंने यहाँ पर दिखा रखा है कि यहाँ पर मैंने एक External compass का मॉड्यूल लगा रखा है। ये आप देख सकते हैं, ये External compass है। तो सेम चिप जो आपको कंपास का वहां दिख रहा था वो यहाँ पर लगा हुआ है। इसमें क्या रहता है, एक फाइव वोल्ट रहता है, एक नेगेटिव वोल्ट रहता है और एस डी और एस सी एल रहता है। तो इसमें क्या करना पड़ता है कि फाइव वोल्ट और माइनस फाइव वोल्ट वो तो हम कहीं से भी पावर सप्लाई ले लेंगे, जैसे कि मैंने यहाँ से ली है। तो नॉर्मली यहाँ से मैंने इसलिए ली है क्योंकि अभी हम इसको पावर करेंगे आपका यूएसबी से तो पावर जो है हमारी रिसीवर के लिए यहाँ हमारे को मिल जाएगी। और अगर हम लोग कंपस को अगर हमें पूरा लगाना है तो हमारे को यहाँ के फाइव वोल्ट यूज़ करने पड़ेंगे, क्योंकि ये जो पूरा का पूरा पैड है ये वाला, ये जो जितने ये पॉइंट्स लगे हैं T X R X ground और फाइव वोल्ट और ये ऊपर है S S D A S D A और एस सी एल तो हमें ये यूज़ करना पड़ता है। तो फ़िलहाल अभी यहाँ पर वोल्टेज मेरे को यूएसबी लगाने पे नहीं मिल रही थी तो मैंने वोल्टेज जो है आपकी ले ली है रिसीवर के पॉइंट से। और मैंने ये देखिए कंपस के अंदर भी आपको पास चार वायर आएँगे। एसडीए जो है वो ये रही एसडीए और एससीएल है, मैंने वो यहाँ कनेक्ट कर दी है। तो ये कनेक्ट होने के बाद तो कंपस जो है मैंने यहाँ पेस्ट कर दिया है। तो कंपस आपको यहाँ पेस्ट नहीं करना, क्योंकि कंपोनेंट के पास में कंपस अगर आप पेस्ट कर देंगे तो प्रॉब्लम आ सकती है। जो आपका फ़्लाइट कंट्रोलर है वो स्टेबल, जो आपका क्वाड है वो स्टेबल नहीं रहेगा। तो हो करना आपको ये है कि इस कंपस को जहाँ भी आप जीपीएस लगाएँगे, जो आपको फॉल्टी जीपीएस है वहाँ जीपीएस लगाएँगे, वहाँ थोड़ी सी जगह बना के इस कंपस को आपने इस तरीके से प्लेस कर लेना है। प्लेस करने के बाद आपका कंपस जो है ये रेडी हो गया। अगर ये कंपस खराब है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, हम इस कंपस से काम ले लेंगे। बात सिर्फ सिंपल सी है कि इस पूरे सर्किट के अंदर ये कंपस हमेशा से ही अलग होता है, इस सर्किट से इसका कोई भी लेना देना नहीं होता। इस पूरे जीपीएस से इसमें से सिर्फ दो ही काम लेता है कंपस के, फाइव वोल्ट और जो है नेगेटिव जो वोल्ट है वो आपकी मिलती है, बाकी कंपस आपका यहाँ अलग से काम करेगा। तो अगर हम लोग यहाँ पर कंपस एक्सटर्नल लगा देंगे, अलग लगा देंगे, तो भी हमारी जो है काम चल सकता है। तो चलिए अब ये मैंने कंपस लगा दिया है, तो अब इसको हम एक बार एक बार करते हैं कि हम इसकी कैलिब्रेशन करते हैं मिशन प्लानर के ऊपर, क्योंकि यहाँ इस बोर्ड के ऊपर मेरा जो है ऑडियो कॉप्टर फ्लैश है। तो चलिए चलते हैं हम सिस्टम के ऊपर और उसको फ्लैश करके देखते हैं।
तो अब हम कनेक्ट कर चुके हैं अपने मिशन प्लानर के साथ में, और मिशन प्लानर पर जैसे ही हम कनेक्ट होंगे तो हम जाएँगे अपने सेटअप पेज के अंदर। तो सेटअप पेज पे जाने के बाद हमारे को पहले कंपस का सेक्शन पे जाना है। तो ये फ्लाइट कंट्रोलर हमारा कनेक्ट हो चुका है, लगभग लगभग होने वाला है, ये हो गया है। थोड़ा टाइम लगता है, पर sky star as compare to speed भी जल्दी कनेक्ट होता है। ये अब हम कंपस में आ गए। कंपस में हमें सिर्फ primary compass compass number one check pick करना है और स्टार्ट कंपस कैलिब्रेशन कर देनी है। और हमारे को अपने फ्लाइट कंट्रोलर को हर डायरेक्शन में उसको एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज आप घुमा सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इस पिक्चर में मैं दिखा रहा हूँ कि मैं एंटी क्लॉकवाइज इसको घुमा रहा हूँ। एक बार मैंने इसको सीधा घुमाया और एक बार मैंने इसको पूरा 360 जो है फ़्लाइट कंट्रोल को बिल्कुल अपवर्ड करके घुमाया और एक बार आप इसको डाउनवर्ड करके घुमा सकते हैं, एरो मार्क नीचे की तरफ़ हो, एक बार एरो मार्क ऊपर की तरफ़ हो, आप ऐसे घुमा सकते हैं। मतलब आपने सारे एक्सिस की तरफ़ इसको घुमाना है, सिक्स एक्सिस की तरफ़ आपने घुमाना है। घुमाने के बाद आपने वेट करना है कि जैसे ही ये जो ब्लू, ये जो ग्रीन बार्स हैं, ये ग्रीन बार जब आपकी पूरी कंप्लीट हो जाएँगी तो कंप्लीट होने के बाद जो है आपका कंपास कैलिब्रेट हो जाएगा। तो अब आपको एक बार अपने फ़्लाइट कंट्रोल को रीबूट करना है। रीबूट करने के बाद जितने भी ऑफसेट्स होंगे वो सेव हो जाएँगे। जो पैरामीटर्स आपको दिख रहे हैं साइड बॉक्स में व्हाइट कलर में, ये सारे एक्स वाई जेड ये पैरामीटर्स हैं, ये जो ऑफसेट्स हैं सारे ये सेव हो जाएँगे। सेव होने के बाद आपका जो फ़्लाइट कंट्रोल कंपास है वो कैलिब्रेट हो जाएगा। और सबसे बेस्ट तरीका इसको चेक करने का ये रहता है कि आपको मेन सेटअप पेज पे जाना है। तो अब हम मेन सेटअप पेज पे चलते हैं। आपने ये देखना है कि आपका जहाँ भी आप काम कर रहे हैं वहाँ पर आपकी नॉर्थ डायरेक्शन कहाँ पर है। तो जहाँ भी आपकी नॉर्थ डायरेक्शन होगी वहाँ पर आपको अपने फ्लाइट कंट्रोल का जो है नोज जो है फ्लाइट कंट्रोलर की आपको नॉर्थ डायरेक्शन पे कर देनी है। और अब आप देखें कि जो इसका ऊपर आपका जो हुड है हमारे मिशन प्लानर की, ये जो हुड है वो उसका जो नॉर्थ पोर्शन है, नॉर्थ जहाँ लिखा आएगा वो नॉर्थ जो है वो नॉर्थ की तरफ़ होना चाहिए। इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। मैं आपको दिखाता हूँ कि अभी हम लोग इसको टर्न करेंगे तो जो नॉर्थ है वो नॉर्थ की तरफ़ ही होना चाहिए। जैसे ये नॉर्थ आ रहा है तो ये नॉर्थ हमारा सेंटर एरो पे आना चाहिए। तो इसका मतलब कि हमारा नॉर्थ जो है बिल्कुल ठीक है और हमारा कंपास बिल्कुल अच्छे से कैलिब्रेट हो गया है। अब इसके बाद आप जब फ्लाई करेंगे तो ये शेकी नहीं होगा।